Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI. Dear friends, इस डाउट को देखते हैं कि सर मैं अभी central government job में हूँ, मेरी wife का जीआईसी प्रवक्ता में selection हुआ है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। तो देखिए, जो निदेशालय ने जो है वो एक गाइडेंस निकाला हुआ था, जो कि शुरुआत में पोर्टल खुलने के पहले दिया हुआ था और आपको मैंने बताया भी था, वीडियो अपलोड किया था और साथ ही में लिंक भी दिया था कि यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर आप देखेंगे तो उसके फोर्टीन्थ नंबर के पर जब आप जाएंगे तो फोर्थ में ये ऑप्शन दिया हुआ है, ये मतलब ये गाइडलाइन दी गई है, ये ज़रा देख लेते हैं। इसमें देखिए लिखा हुआ है कि चयनित चयनित अभ्यर्थी जिनके पति पत्नी बेसिक माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा के अंतर्गत आने वाले राजकीय अथवा सहायता प्राप्त विद्यालयों, परिषदीय विद्यालयों, राज्य अथवा केंद्रीय विद्यालयों, महाविद्यालयों एवं राजकीय गवर्नमेंट अर्धशासी सेमी गवर्नमेंट सेवा में कार्यरत हैं। वित्तविहीन या स्ववित्त पोषित विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों का प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा। कार्यरत विभाग के सक्षम अधिकारी, नियंत्रक प्राधिकारी द्वारा प्रदत्त प्रमाण पत्र, यानी कि आपको आपके हस्बैंड जो है, मतलब आप अगर जॉब में हैं तो आप जो है अपना जो है वो एक सर्टिफिकेट देंगे कि आपने यहाँ पर, आप यहाँ पर जॉब कर रहे हैं, तो एक वो जॉब सर्टिफिकेट आपका हो गया। तथा अंतिम वेतन प्रमाण पत्र, यानी कि आपका जो लास्ट सैलरी जो आई होगी उसका आपको सर्टिफिकेट देना होगा, ये भी आपके एम्प्लॉयर जो हैं वो देंगे आपको जिस गवर्नमेंट जॉब में आप हैं। साथ ही पति पत्नी के संबंध होने का पुष्ट प्रमाण यथा विवाह प्रमाण पत्र या पति पत्नी के सक्षम अधिकारी, नियंत्रक अधिकारी द्वारा सेवा पंजिका में नामांकन के आधार पर निर्गत प्रमाण पत्र होना चाहिए। मतलब इन्होंने ये बोला है कि या तो आप मैरिज सर्टिफिकेट दें या फिर जो अगर आप दोनों जॉब में हैं तो उस केस में आप ये करें कि जो आपकी सर्विस बुक है या सेवा पंजिका है उसमें जो है अगर वाइफ है तो उनका उनके हस्बैंड का नाम लिखा होगा और आ, मतलब हस्बैंड तो उनकी वाइफ का नाम लिखा होगा। तो इस तरह का, हालांकि वाइफ का नाम नहीं लिखा होता है, फादर का नाम लिखा होता है, लेकिन हाँ वाइफ का नाम भी लिखा होता है, ठीक है, स्पाउस का ऑप्शन होता है तो उसमें लिखा होता है, ठीक है ना। तो वो जो है वो वो जो है उसके आधार पर जो है वो सर्टिफिकेट जो है वो जारी करें सक्षम अधिकारी, ठीक है ना, और उसको जो है आप अपलोड करेंगे। और ये सारी की सारी फाइल जो है वो चार एम बी से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये जो है वो ये डॉक्यूमेंट यानी कि तीन डॉक्यूमेंट आपको समझ में आ गए। एक तो आपकी आप जहाँ पर जॉब कर रहे हैं, ठीक है ना, तो वो जॉब का सर्टिफिकेट आपको देना होगा, यानी एम्प्लॉयर आपको देगा। दूसरा वही आपको सैलरी देगा, लास्ट सैलरी सर्टिफिकेट देगा। और तीसरा जो वो मैरिज सर्टिफिकेट जो है वो ज़रूरी होता है, ठीक है ना। तो इन तीनों को जो है वो आपको एक पीडीएफ बना लेना है और पीडीएफ बना के चार एमबी की फ़ाइल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और उसको अपलोड करना है, ठीक है ना। Okay, thank you.